हेलो बच्चो आज फिर से हम लोग आहाए एक नाय टॉपिक ले करके और टॉपिक का नाम है बैंकिंग ट्रांजिक्शन और इस टॉपिक अंदर हम लोग यह सीखेंगे कि कभी भी अगर हम बैंक के साथ ट्रांजिक्शन करते हैं तो चल यह बिना टाइम गमाए सबसे पहले ह यहां पर शपूज करो कि एक बिजनसमेंट जाता है बैंक में खाता खुलानें तो देखो तो धृफान से देखिएगा को आप करेंगे क्या तो आपका जो बैंकHrey यहां पर कौश्व है तो इस बैंक में सपोश करो खाता खुलबाय तो एस भीं पाने में जो खाता खुलबायेगा अगर आप बिजनस्मान है तो फ्रीपोक्त में तो खूलने देगा यह खाता है किन यहां पर क्या जमा करनापढेगा आपको जमा lavor방 करना पड़ Pare це मा करना पड़ेगा तब खाता अपका खुलेगा दो देखो क्या है कि बैंक में यह कैस कहां चला जाएगा बैंक में चला जाएगा येनि बैस कहां बढ़ेगा बावो बैंक में तो बेलेश करों यहां ध्यान कि गेगा यूज कीजेगा बैंक में बैलेंस बढ़ेगा तो debit करना है bank को और bank में जब भी balance घटेगा तो credit करना bank को अब अगर हम खाता खुलवाते हैं तो balance कहां बढ़ेगा bank में बढ़ेगा तो entry क्या करेंगे हम bank account को debit करेंगे और जो मेरे पास cash था यानि जो मेरे business के अंदर cash था cash कम हो रहा है तो cash कम होना कहा रिकार्ड होता है credit में क्यों होता है इसा क्योंकि देखो अब जो हमारा पैसा हो कहां चला गया bank में चला गया तो assets कहां पर बढ़ रहा है बेटे bank में बढ़ रहा है तो debit करेंगे इसको और पास का जो cash वाला assets और मेरा कम हो रहा है बिजनस के अंदर तो assets कम हो रहा है तो हमें क्या करना पड़ेगा credit करना पड़ेगा इसलिए हमने कैस को credit कि कि दूसरा चीज़ दिखेगा कि डिपोजिटेड कि कैस कि इंटू bank अब खाता खुलवाने के बाद जो तुम bank में पैसा कभी जाओगे जमा करने तो कौन सा entry करोगे यही वाला same entry करोगे फिर से तुम्हारा bank account में पैसा बढ़ेगा और cash तुम्हारे business से घटेगा तो बस यही same entry आपको करना होता है हाँ अब बेटे हम तीसरा ट्रांजेक्शन देखते हैं क्या होता है तीसरा ट्रांजेक्शन ध्यान से देखिएगा कैस विड्रो फ्रॉम बैंक अब देखेंगे कैस विथड्रिव फ्रॉम बैंक यानि पैसा कहां से निकाला जा रहा है बाबो बैंक से पैसा निकाला जा रहा है सिंपल सा बात अब देखो जब भी तुम कैस विड्रिव करोगे वह दो रीजन हो सकता है एक तो रीजन हो सकता है कि तुम कि पर्सनल यूज के लिए निकाल रहा है पर्सनल यूज के लिए निकाल रहा है और दूसरा हो सकता है कि तुम बिजनस यूज़ बिजनस यूज़ के लिए निकाल रहा है तो देखो जब भी तुम बिजनस के अकाउंट से पैसा निकालोगे ध्यान रहें किसे अकाउंट से बिजनस के अकाउंट से बैंकिंग ट्राइक्षन हम किसके लिए यहां पर रहे हैं लोगों का किसी भी ऑनर का परसनल एकाउंट का हम बात कर ही नहीं परसनल एकाउंट मतलब सेविंग अकाउंट उसका को मैं बात कर ही नहीं रहा हूं समझे तो मैं यहां पर current account related बात कर रहा हूं तो ध्यान दीजेगा जब भी कोई बंदा बिजनस से कैस्ट निकाल लेता है तो क्या हो रहा है business का पैसा जब आप निकाल लोगे प्रस्नल यूजिके लिए के लिए इकाउंट को सबस्छ में क्यों करेंगे Da लिजन क्या है तो के पिटल के कं पूंजी था तो अभ होगया बिजनस का amerika कम हो गयाinta तो ध्यान दिया बिजनस को डिया बूधakukan ने दिया था तो अनर का क्या होगा अनर का कैपिटल कम होड़ा ड्रॉइंग के वज़े से तो कैपिटल कम होने पर क्या होगा कैपिटल को हमें डिविट करना पड़ेगा और टू यहां पर बैंक में क्या बैलेंस बढ़ रहा है कि घट रहा है तो हमें क्या करना पड़ेगा से ऐसे लाना जाएंगों क्रेडिट में लाना पर एक क्यूंकि एशेट में निन पेखेंगे निकालेंगे कुछ से के अंधर क्या होगा कैस बढ़ जाएगा तो कैसेन अकाउंट डेबिट करेंगे डिजनस में लिखेंगें अई कर रिक डाव लिखेंगे बैंक तो कि ऎंटरी क्या बनेगा कैसे अकाउंट डेबिट कुरिखेंट City से बढ़ जाएगा बैंक से निकल के कहा जाएगा बिजनस में कैसा जाएगा और बैंक में क्या होगा बेटे एसेट घट जाएगा इसलिए बैंक को हमें क्रेडिट करना पड़ेगा फिर आगे इंटरे देखते हैं चलो अब चौथा ट्रांजिक्षन देखते हैं तो देखिए चौथा ट्रांज अब द्यान दिजैगा क्रेडिटर कोन होता है जिस्ता मोधारी समान खरीते हैं और यह मेरे लिए लाइबलेटीज होता है यह मेरे बिजनस के लिए बैटे लाइबलेटीज होता है तो ध्यान दिजेगा अगर हमने creditor को payment किया है check से तो liabilities मेरा क्या होगा घटेगा तो liabilities का घटना क्या होता है debit होता है तो हम लिखेंगे creditor creditor account debit to पैसा कहां कमेगा payment किये हैं check से अगर payment किये हैं तो कहां कटेगा balance bank में कटेगा अगर किसी party को payment होगा तो उसका balance अगर किसी party को payment होगा तो मेरा balance कहां से कटेगा bank से कटेगा simple सी बात है suppose करो यह मेरा bank account है और bank का नाम है SBI SBI का check हम इसको दे दिये हैं यह suppose कि यह राकेस है राकेस मेरा creditor हैं राकेस कोन है मेरा creditor है अब हम SBI का check इसको दिये हैं इस उड किए payment किये हैं हम राकेस को अब राकेस जैसे ही check जमा करेगा अपने bank account में तो मेरे bank से पैसा कट करके कहां चला जाएगा इसके bank में जमा क्रेडिट करेंगे तो बैंक अकाउंट को हम बेटे क्रेडिट कर देंगे कि अब ध्यान से देखिएगा पाचमां इंट्री कि एभब चेक डिज अनर कि एभब चेक इभब चेक डिज अनर का मतलब क्या होता है नौड किलियर हमने जो किसी पार्टी को पेमेंट किया था वो किलियर नहीं हुआ हो सकता है चेक में कोई एरर था जिस कारण से चेक किलियर नहीं हुआ तो अब चेक किलियर नहीं हुआ तो राकेस हमसे फिर पैसा लेगा राकेस कहेगा भाई तू कैसा चेक दिया चेक तो किलियर हुआ ही नहीं तो राकेस मतलब लाइबलेटिस फिर से मेरा प्लस हो गया और हम जो मान के चल रहे थे कि बैंक में मेरा पैसा कट गया तो बैंक मे lotta क्टा ही न business accounts में पैसा नहीं प्लस हुआ समझ Tb करेंगे हमारे पैसा तो हम अपने औरयमें नकान क्या कर लिंगे यहां पे माइनस किया हुए यहां orange इसमाने के लिए क्या करना पड़ेगा फिर से रहramer नां क्रेडिटर हैं यहाँ लिख लिएंगे डिटीर अकाउंट क्रेडिटर के जगा नाम लिखेंगे समझ यहाँ पर क्रेडिटर क्रेडिटर का पर weeks translating तो स्ट अनाम को प्रियोग कि जीगा है तो देखिए फिर से मेरा लाइबिलेटिज प्लस हुआ इसलिए हमने क्या कड़ा क्रेडिट किया फिर से बैंक से पैसा कटा ही ने तो अश्रीट फिर से बढ़ गया इसलिए यह क्या हो गया बैंक देखेंगा डेबिट हो गया चलिए फिर देखते हैं हम छटाइं अब बेटे देखेंगे इंटरी नंबर शिक्स इंटरी नंबर शिक्स क्या है तो धियान से देखेंगे चेक रिसीब्ड रॉम डेटर डेटर यानी पार्टीज अब ये कोन होता है डेटर कोन होता है जिसको मुदहारी में माल बेचे रहते हैं उसको हम डेटर बोलते हैं समझ गए तो जब हमें डेटर अगर चेक दिया है चेक हमें डेटर से प्राप्त होड़ा है तो देखेंगे चेक जो बेटे रिसीब्ड हुआ है इसमें दो situation create हो सकता है पहला situation और दूसरा situation तो गौर से ध्यान दिजेगा तो माल लो अगर मुझे किसी party ने चेक दिया मैंने उधारी में माल बेचा था उसने मुझे payment करा चेक से चेक से payment करा तो पहला situation ये हो सकता है अगर वो after banking hour दिया है ध्यान दिजेगा after banking hour जैसे कि bank बंद हो रहा है उस time पे दिया है या किसी भी reason से वो हमें दिया है और हम bank में जमान नहीं कर पाए वो कोई भी reason हो सकता है हमने क्या किया कि आज bank में जमान नहीं कर पाए यानि क्या है कि देखा जाए तो not deposited into bank same day जिस दिन हमको check मिला न बेटे उस दिन हम जमान नहीं कर पाए तो नहीं अगर जमान कर पाए तो entry जो मेरा बनेगा वो क्या entry बनेगा जड़ा ध्यान से देखेंगे तो चेक तो रहा गया हाथ में हाथ का मतलब ड्रॉ में रख देंगे या कहीं पे भी रख देंगे लेकिन बोलेंगे चेक इन हैंड वो बैंक में तो गया ही ने तो चेक इन हैंड एकाउंट डेबिट लेकिन इस पार्टी का नाम तो खटाएंगे ना पार्टी का तो नाम खटाएंगे और डेटर होता को ने बिजनस का एसेट होता है तो यानि इस एसेट को माइनस तो हमें करना होगा क्योंकि बिज चैक दे नाहुगा करेंगे बावो क्रेडि sonnet घ्यान काउंट को के अउर्डियान दीजीएंगा डेटर असेट होता है शेट मुझे एक बार चैक देदिया तो दुबारा देगा ने समझ आप दूसरा इसी में देखेगा एफ यह नंबर इंट्री यह किये अभी इसका क्या हो सकता है अगर यह चेक किसी अगले दीन बैंक में जमा हुआ तो यह यह वह छेक डिपोजिटेड इंटू बैंक डिपोजिटेड इंटू बैंक नेक्स्ट डे अगले दिन इस चेक को क्या किये बैंक में ले जाके जमा कर दिये तो अब बेटे क्या हुआ बैंक में फिर से ध्यान देना लिखे थे पहले भी बैंक में चेक का बढ़ना सॉरी बैंक में बैलेंस का बढ़ना डेविट होगा और बैंक में बैलेंस का घटना क्रेडिट होगा इसको ध्यान में रखेगा इसी के आधार पर आपका पूरा एंट्री होगा तो एभाव चेक मतलब यह वाला जो चेक इन हैंड भूvent ये कहाँ चला गया बैंक में चला गया तो अब तो चेक इन हैंड मेडे पास तुल रहा नहीं तो इस चेक को कैंसेल करना होुगा तो च्छ Ala न रिखेंगे क्रेडिट में जमा हो गया तो हम ये मान के चल रहे कि बैंक में, balance मेरा बढ़ गया समझे हम ये मान के चल रहे कि बैंक में, balance मेरा बढ़ गया तो हम bank account को debit कर ले लिए to check in hand, लिख लेंगे situation no.2 क्या हो सकता है कि चेक मिला अग डिपोजिट कर दियें same day तो deposited into bank same day अब ध्यान देना बेटे same day हम गए और बैंक में deposit कर दिये चेक को तो बैंक में balance बढ़ गया ऐसा मानेंगे तो bank account debit to जो party दिया है data data मतलब assets वह मेरा कम हो रहा है क्योंकि वह मुझे दे दिया पैसा चेक के माध्यम से तो यह data account लिए देंगे समझ में आए फिर अब concept number six के बाद बेटे seven देखेंगे अब concept सेवन में क्या है जड़ा ध्यान दीजेगे यह जो पार्टी हमें चेक दिया है तो अगर यह चेक अबिजर्नर हो जाए तो क्या होगा तो देखो एबी ओवी एभव चेक इफ एफ एफ चेक इभव चेक इस दिजानर इफ अबचेक बिकोम्स दिजानर यह थाए उनर्स अब देखो designer का मतलब क्या not clear अगर जो यह चेक clear नहीं होगा तो क्या इंट्री होगा यानि फिर से हम data को बढ़ा लेंगे है ना data को फिर से बढ़ा लेंगे यानि चीक देने वाला विक्ति मेरा फिर से बढ़ जाएगा तो हम data account को debit कर देंगे फिर से assets को बढ़ा लेंगे data account debit और यह जो मानके चले कि bank में balance प्लस हो गया है अब इसको क्या करना होगा बाव माइनस करना होगा यहाँ प्लस हो गया था तो debit कर लिए थे लेकिन चेक तो clear हुआ ही नहीं जो data दिया उसमें चेक उसने चेक पर mistake करके दिया तो चेक तो clear हुआ ही नहीं तो bank में मेरा पैसा जमा हुआ ही नहीं हम जो यहाँ debit कर लिए थे अब उतने से क्या करेंगे यहाँ पर credit कर देंगे बैंक को credit कर देंगे घटा लेंगे balance को समझ गया तो bank का balance जैसे घटेगा तो credit में आएगा अफिर से मेरे लिए data बढ़ गया जो की दियान से देखिएगा तो फर्म्स को गाइब एकस्पेंस पर दवाई जी कि अगर फर्म्स का मतलब होता है आपका जो business इसको फर्म बोलते हैं वैसे फर्म का मेंनिंग हम लोग लुग क्लास्ट्रेल्थ में समझेंगे तिक नभी फिलाल फर्म्स का मतलब बिज्ट्रीश ब बिजनस समझी समझ गया ना तो देखिए फर्म्स एक्सपेंस पीड़ कि बाई चेक चेक के द्वारा फर्म का करचा का भुपतान किया तो धियान देंगे तो जो भी एक्सपेंस होगा उस एक्सपेंस को डेबिट करेंगे एक्सपेंस इस अकाउंट डेबिट टू पैसा कहां कम हो रहा है बावो बैंक में तो बैंक एक्काउंट को हम लोग क्रेडिट कर देंगे आया बात समझ में क्यों करेंगे बैंक को क्रेडिट क्योंकि बैंक हमारा एसेट है एसेट में बैलेंस जैसे ही डाउन होगा तो क्रेडिट और एक्सपेंस को क्यों डेविट की है क्योंकि एक्सपेंस अमारा एक्सपेंस है और एक्सपेंस का जैसे ही बैलेंस बढ़ता है खरजा का बैलेंस जैसे बढ़ता तो डेविट हां इसको समझते हैं कि एक्जांपल के माल लो कि रेंट कि रेंट पेड कि इंसूरेंस पेड कि उसके अधने सैलरी पेड कि यह जितने भी पेड है न सब क्या है बावो बाई कि चेक है अगर इसका इंटरी बनाना है तो कैसे हम बनाएंगे तो यह देखिए जितने भी सब बिजनस का एक्सपेंस है तो सब को क्या करेगा बिजनस डेविट करेगा रेंग रेंट अकाउंट डेविट इंसूरेंस अकाउंट डेविट उसके उसके बाद में सेलरीज अएक एकाउंट डेविट अट्टी साड़ा का साड़ा पैसा कहां से कट रहा हैं वेंक से कट रहा हैं तो बैंक एकाउंठ ग्रेडिट किया जँिदे समझ में आ रहा है बैंक को हम क्रेडिट करेंग्य क्यांकि अब example number eight देखेंगे कभी-kभी क्या होता है तो देखिएगा honors और नर्स लाइफ इंसुरेंस लाइफ इंसुरेंस अ पेड़ बाएं पेड़ बाएं अ बिजनस अकाउंट्स बिजनस बैंक्स बिजनस बैंक्स अकाउंट्स अब देखेगा यह किसका पेमेंट हो रहा है बाभू ओनर का लाइफ इंसुरेंस तो हम क्या केवल जो बिजनस का खर्चा पेमेंट होता उसी को दिखाते हैं अब ओनर का लाइफ इंसुरेंस ओनर क्या कर दिया यह ओनर अपने life insurance suppose करो LIC लिया और bank bank को बोला कि भईया ये जैसे ही होगा न मेरे business के account से तुम पैसा काट लेना मेरे business के account से तुम पैसा काट लेना तब ध्यान दीजेगा bank वाला क्या करता है उसके business के account से पैसा काट लेता है जो भी premium होता है या कुछ भी होता हो business के account से पैसा deduct कर लेता है लेकिन ध्यान दीजेगा ओनर का personal transaction अगर कुछ भी होगा ओनर personal पैसा अगर निकालता है या goods निकालता है तो क्या कहलाता है drawings कहलाता है तो यहाँ पे हम word use क्या करेंगे बावू drawings account debit to पैसा कहा कटा है business के bank account में तो bank account अब यहाँ drawing क्यों लिखे क्योंकि देखिए ओनर अगर personal योज के लिए कोई पैसा निकाल लेता है तो यह माना जाता है कि उसने business के अंदर capital कम कर दिया क्योंकि capital किसका होता है ओनर का ही capital होता है business के अंदर और ओनर जब अपना capital निकाल के अपना खुद का घर का घर जाए या personal expense करेगा तो drawing कहलाएगा तो drawing इसलिए debit हुआ है क्योंकि capital कम हुआ है और उसके बैंक क्या है बेटे asset है asset का balance जैसे ही down होगा तो यह credit होगा तो इस बात पर ध्यान दिजएगा कभी-कभी life insurance रहेगा honors का तो हमें drawing account debit to bank account entry pass करना होगा फिर देखते हैं next transaction देखिए अब transaction number 3 loan taken from the bank loan taken from the bank अब यहां समझिएगा देखिएगा कि माल लो यह तुम्हारा bank account है यह तुम्हारा bank है suppose करो SBI में तुम्हारा खाता है अब SBI को loan कोन देगा एक loan department होता है loan department होगा तो कभी भी उसी बंदा को पैसा मिलता है loan के रूप में अगर तुम्हारे SBI में खाता होगा तो ही तुम्हे loan दिया जाएगा तो loan department क्या करेगा तुम्हारे bank account में पैसा डाल देगा और यहां से तुम क्या करना अपना loan का जो भी amount होगा जो तुम्हारे account में आ तुम withdraw कर सकते हैं तो देखिए सबसे पहले देखेंगे कि loan कैसे आता है तो loan department loan department जो होता है loan department आपके bank account में पैसा को डाले तो जैसे ही आप loan लेंगे तो पैसा बढ़ेगा कहाँ बैंक में तो बैंक में तो फिलहाल पैसा आपका बढ़ जाएगा तो bank account को क्या करोगे डेबिट करोगे अट्टू एक bank loan आपके माथे पर कर्ज हो गया liabilities बढ़ गया तो आप क्या लिखोगे bank loan जिस भी बैंक से लिए SBI से तो SBI PNB से तो PNB bank loan account तो ध्यान से देखेंगे तो bank में क्या हुआ पैसा मेरा बढ़ गया तो bank account debit हो जाएगा और साथ साथ एसेट्स तो बढ़ गया और साथ साथ liabilities liabilities भी मेरा प्लस हो गया liabilities जैसे ही प्लस हुआ तो liabilities बढ़ने पर कहा जाता है credit में जाता है देखते हैं फिर next transaction अब देखते हैं बेटे transaction number 11 री पेमेंट आफ बैंक लॉन तो री पेमेंट अफ बैंक लॉन तो यहां ध्यान देने वाला बात यह है कि जब भी हम री पेमेंट करेंगे हम दो मोड में री पेमेंट कर सकते हैं एक तो बैंक एकाउंट से ही पैसा कटवा देंगे अगर मेरे बैंक अकाउंट में सफिसियंट है तो हम उस लॉन का मांउंट क्या करेंगे बैंक से ही कटवा देंगे तो देखिएगा जब यह पेड़ भाई bank होगा तो क्या entry बनेगा तो lawn तो मेरा liabilities था और liabilities खतम हो रहा है तो हम क्या करेंगे liabilities खतम होने पे debit किया जाता है तो bank loan account को हम debit करेंगे अट्टू पैसा कहा से कटवाए है bank से कटवा लिए तो bank से कटवा लिए तो bank को credit कर देंगे और दूसरा mode होता है कि paid जो किये paid by cash cash में हम payment किये तो बावो cash में payment किये तो इससे भी क्या फर्क पड़ता liabilities मेरा खतम हो रहा है तो bank loan account तो हम क्या करेंगे debit करेंगे और उसके बाद में इस वार bank से पैसा नहीं गया है cash में गया है तो business message मेरा घटा तो assets घटा और किस रूप में assets घटा cash के रूप में तो ये वाला entry हम पास कर देंगे तो ये हो गया हमारा repayment of bank loan फिर बेटे देखते हैं transaction number 12 transaction number 12 क्या है कि अगर हम if amount is transfer from one bank to another bank one bank to another bank एक्जाम्पल देखेगा में पैसा प्लस होगा तो क्या सिखाए है जिस भी bank में पैसा बढ़ेगा उसको डेबिट करना है तो entry क्या करेंगे PNB bank account debit अट टू पैसा कहा कट होड़ा है SBI में SBI bank account credit करेंगे तो ये था हमारा जब एक बैंक से दूसरे बैंक पैसा ट्रांसफर होता देखो asset कहां बढ़ा यानि cash कहां बढ़ा cash बढ़ा PNB में तो जहां cash बढ़ता है उसको debit करते है जहां cash मेरा घटता है asset assets जहां घटता है उसको credit करते तो SBI में पैसा घटा इसलिए SBI को credit किये PNB में पैसा बढ़ा इसलिए PNB को debit किये समझ गया तो यही था banking related transaction और भी छोटे छोटे कई transactions आएंगे banking related तो उसको हम लोग question करते टाइम पर देख लेंगे समझ गया न ठीक है बेटे फिर मिलते आप से नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाई जैहिंद देखते रहे हमारा वीडियो और सब्सक्राइब कीजिए भी और करवाते भी रहे ओके बावू थैंक यू